Hello friends, welcome to misha's kitchen. तो फ्रेंड्स, देखा ना आपने कितनी खिली खिली कितनी मज़ेदार दिख रही है हमारी साबूदाने की खिचड़ी। तो चलिए बनाते हैं आज खिली खिली साबूदाने की खिचड़ी। तो इसके लिए मैं सबसे पहले ले रही हूँ sabudana 2 cup. इस साबूदाने को मैंने बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद मैंने 4 घंटे के लिए इसको पानी में सोक किया था, थोड़े से पानी में, और ये बहुत अच्छे से सोक हो गया है। ये ले रही हूँ मैं 3 उबले हुए आलू। ये ले रही हूँ मैं आधा कप मूंगफली peanuts. ये ले रही हूँ मैं करी पत्ता, 10-15 लीव्स करी पत्ते की। और ये ले रही हूँ मैं coriander यानी कि धनिया पत्ती। और इसमें मैं ले रही हूँ ये चिली फ्लेक्स आधे चम्मच, ये टोटली ऑप्शनल है। और ले रही हूँ आधे चम्मच कटी हुई हरी मिर्च, आधे चम्मच काली मिर्च पाउडर और 1 चम्मच नींबू का रस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले मैंने एक पैन को गैस पर गर्म होने रख दिया है और इसमें मैं डालूंगी 2 चम्मच वेजिटेबल ऑयल। 2 बड़े चम्मच ऑयल ले रही हूँ मैं यहाँ पर और इसे मैं गर्म होने देती हूँ।
और इसको गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल देती हूँ 1 चम्मच जीरा। और इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है चॉप्ड ग्रीन चिलीज़। तो ये अच्छे से जब इसमें सिक जाए इसके बाद मैं इसमें डाल देती हूँ ये peanuts. Peanuts को भी हमें अच्छे से रोस्ट करना है, बस ये जले ना, इतना ध्यान रखना है, इसलिए इसको कंटिन्यूसली हमें चलाते रहना है। तो आपको इसकी खुशबू से ही पता चल जाएगा कि ये रोस्ट हो गई है। तो ये अच्छे से रोस्ट हो गई हैं। तो इस स्टेज पर मैंने इसमें बॉयल आलू मिला दिया। आलू को मैंने हाथ से ही थोड़ा सा मैश कर लिया है। तो आपको यदि नाइफ़ से काटना हो तो नाइफ़ से काट लीजिए। और आलू के 1-2 मिनट फ्राई होने के बाद ही मैंने इसमें ये साबूदाना ऐड कर दिया है। ये देखिए साबूदाना कितने अच्छे से सोक्ड हुआ है, बिल्कुल भी चिपचिपा ये नहीं है। और अब मैं इसको अच्छे से चला लूँगी और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी रेड चिली फ्लेक्स आधे चम्मच। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, यदि आप व्रत में ये नहीं डालना चाहते तो आप ओनली काली मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, जो कि मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी 1 चम्मच सेंधा नमक। और इसके बाद मैं इसे कवर करके 3-4 मिनट के लिए लो फ्लेम पर रख दूंगी, जब तक कि साबूदाने एकदम ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो चलिए 3 मिनट्स के बाद मैं इसे चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए साबूदाने एकदम ट्रांसपेरेंट हो गए हैं और खिचड़ी बनकर एकदम रेडी हो गई है। तो मैंने इसमें मिला दिया है 1 चम्मच नींबू का रस और अब मैं इस कर लेती हूँ इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए हमारी साबूदाने की खिचड़ी बनकर एकदम रेडी हो गई है, एकदम खिली खिली साबूदाने की खिचड़ी। मैंने इसे गार्निश कर दिया हरी धनिया की पत्ती से और लेमन से। तो अब आपकी साबूदाने की खिचड़ी कभी भी चिपचिपी नहीं बनेगी यदि आप यही रेसिपी फॉलो करेंगे। I hope कि आपको ये मेरी साबूदाने की खिचड़ी की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। और यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिए।